नमस्कार दोस्तों, वीडियो में हम कवर करने वाले हैं झारखंड का भूगोल पार्ट एट। बहुत इंपॉर्टेंट है और इस वीडियो में हम कवर करेंगे किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार एक छोटी रिवर को हम लोग सोच लेते हैं नहीं पूछा जाएगा, मगर वही छोटी रिवर पूछा जाएगा। स्टार्ट करने के पहले मैं बताना चाहूंगा JSSC, जेई, सीजीएल और झारखंड पुलिस, झारखंड टीचर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इन आईडीज में मुझे आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे मैं टेस्ट लेता हूं। तो यहाँ पे शुरुआत करेंगे सबसे पहले बेसिक कंसेप्ट से, ताकि आपको समझ में आ सके कि आखिर ये है क्या। उसके बाद रिवर की ओर चलेंगे। देखिए, एक रिवर निकलती है ना, जिस जगह से निकलती है उसे हम लोग कहते हैं सोर्स या उद्गम कहते हैं हिंदी में, ठीक है, या उसे हम ओरिजिन भी कहते हैं, ओरिजिन इंग्लिश में। तो ये उद्गम स्थल है जहां से ये निकलती है। उसके बाद मान लीजिए कोई नदी और आके मिल गई इसमें, मान लीजिए ये एक मेन रिवर थी और इससे एक छोटी नदी यहाँ पे मिल गई, देख रहे हैं एक मेन रिवर और एक छोटी रिवर इससे आके मिलती है, तो इसे हम कहते हैं ट्राइब्यूटरीज या बोल सकते हैं हिंदी में कहते हैं सहायक नदी, ठीक है, तो याद रखिएगा। उसके बाद ये रिवर आगे बढ़ेगी, ठीक है, और यहाँ पे लेवी बोल के एक जगह, यहाँ पे देख रहे हैं लेवी, तो ये लेवी क्या है? लेवी का मतलब है कई बार नदी जो है कुछ चीजें जो है डस्ट वगैरह वो साइड में जमा कर देती है, जिसे हम लेवी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद डेल्टा, डेल्टा क्या होता है भाई? डेल्टा का मतलब है कि जब कोई नदी इस तरह से निकलती है तो एक ट्रायंगुलर शेप में जो है, मान लीजिए इधर से रिवर निकली और कुछ इधर से निकल गई, यहाँ पे एक डेल्टा शेप बनता है जिसे हम कहते हैं, सॉरी मतलब ट्रायंगुलर शेप बनता है जिसे हम डेल्टा कहते हैं, ठीक है। तो बांगर और खादर का कंसेप्ट इसी में आता है, जिसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कभी, ठीक है। चलिए, यहाँ पे माउथ क्या होता है समझ लेते हैं। माउथ को कहते हैं हिंदी में मुहाना। माउथ का मतलब है कि मान लीजिए कोई नदी है, कोई दूसरी नदी से जाकर मिल गई, तो जहां पे वो मिलेगी, मान लीजिए एक नदी है वो दूसरी नदी से जाके मिल गई, जहां पे वो मिलेगी उसे उस नदी का मुहाना कहेंगे। मान लीजिए एक नंबर नदी, ठीक है, एक नंबर नदी, ठीक है, ध्यान रखिए, एक नंबर छोटी नदी है, मान लीजिए सहायक नदी है, और दो नंबर जो नदी है वो बड़ी नदी है, बड़ी नदी, चलिए मोटा कर देते हैं, बड़ी नदी। तो जब छोटी नदी बड़ी नदी से मिलती है तो जहां पे मिलती है तो उस छोटी नदी की मुहाना कहते हैं, मतलब एक नंबर नदी की ये मुहाना हो गई, माउथ हो गई, ठीक है। तो ये चीज होता है माउथ। तो याद रखिएगा, कई बार माउथ क्या होता है कि मान लीजिए एक रिवर हो सकता है डायरेक्टली कहीं किसी खाड़ी में गिर जाए। स्वर्ण रेखा नदी हमारे झारखंड में एकमात्र नदी है जो डायरेक्टली बंगाल की खाड़ी में गिरती है, हम आगे डिस्कस करेंगे उसको, ठीक है। सवाल सवाल जो है पूछा जाता है, तो याद रखिएगा। अब हमने माउथ समझ लिया कि जहां पे वो किसी दूसरे चीज से मिलेगी उसे माउथ कहेंगे, ठीक है। हो सकता है वो सी से भी मिल जाए, नदी नहीं होकर सी से भी मिले। तो यदि सी से वो मिल रही है तो जहां पे वो मिल रही है तो एस्चुरी का निर्माण करती है। तो कई बार एस्चुरी नहीं भी बन सकता है, हो सकता है कि कहीं ऊपर से गिर जाए, बहुत ऊपर से गिर रहा है, मान लीजिए ऐसे पर्वत वाला जगह है, वहां से नीचे गिर गया, ठीक है, तो हो सकता है कि एस्चुरी का निर्माण ना हो। तो हर जगह बाहर जो है एस्चुरी का निर्माण नहीं होता। यदि गंगा वहां पे सी समुद्र से वो मैच कर रही है इस तरह से, तो एस्चुरी का निर्माण होता है। इसको हम लोग बोलते हैं ज्वारनदमुख हिंदी में, ठीक है, तो याद रखिएगा। उसके बाद है मिएंडर, बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए कोई एक फ्लैट है, फ्लैट जगह है, नदी तो कई बार हो सकता है कि ऊपर से मतलब कि ढालू वाले जगह पे गिर रही है, इंक्लाइन कोई एक जगह है वहां से ऐसे बह रही है तो आराम से बहेगी। मगर मान लीजिए फ्लैट हो जाए, वो रिवर जो है एक फ्लैट जगह से बहने स्टार्ट कर दे, तो क्या होगी, नदी में तो स्पीड मिलेगी नहीं। नदी जब स्पीड रहेगी नहीं तो क्या होगा, वो भटकेगा मार्ग से, वो कभी कभी ऐसे चल जाएगा, कभी ऐसे चल जाएगा। तो इस तरह से अलग अलग डायरेक्शन में बहने लगती है, जिसको हम लोग मिएंडर कहते हैं, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आप याद रखिएगा। अपवाह तंत्र को तीन भागों में बांटा जाता है। पहला है रिवर, दूसरा है जलप्रपात वाटरफॉल्स, और तीसरा है हॉट स्प्रिंग। हम लोग आज रिवर को कवर कर रहे हैं, उसके बाद जो है हम लोग अलग अलग कवर करेंगे। जलप्रपात को हालांकि मैंने कवर किया हुआ है, ट्रिक भी मैंने बताया, उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। आपको एक मिनट में पूरे जलप्रपात, सोलह जलप्रपात आपको याद हो जाएंगे, ठीक है, कहाँ पे है वो भी आपको याद हो जाएगा। चलिए उसके बाद है गर्म जलकुंड, जिसको आगे हम करेंगे, इस वीडियो में नहीं करेंगे। चलिए उसके बाद जो हमने कहा मिएंडर जो है यहाँ पे मैंने पूरा दिखाया हुआ है, ठीक है। चलिए यहाँ पे कन्फ्लुएंस को कहते हैं नदी का संगम, मतलब जब दो नदी आपस में मिलती है उसे कहते हैं कन्फ्लुएंस या नदी का संगम, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बात बढ़ते हैं और बढ़ते हुए सबसे पहले नदियां समझते हैं। नदियां क्या है, तो नदियों को झारखंड में दो भागों में बांटा गया है। एक तो पूर्ववर्ती नदी, ठीक है, जिसे हम दक्षिणी पूर्ववर्ती नदी का मतलब देखिए मैप पहले देख लीजिए। झारखंड का मान लीजिए मैप यदि बनाते हैं आप, ठीक है, कुछ इस तरह का आप यदि मैप बनाते हैं तो ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये नॉर्थ, ये साउथ। तो जो पूर्व की ओर बहेगी उसको पूर्ववर्ती नदी, तो कई बार पूर्व की बहते हुए वो दक्षिण की ओर भी बह जाती है, तो पूर्ववर्ती और दक्षिणी को हम लोग एक कैटेगरी में इसलिए रखते हैं, ठीक है। और दूसरा है उत्तरवर्ती, कुछ नदियां हैं जो ऐसे उत्तर की ओर बहेगी उसको उत्तरवर्ती नदी बोलेंगे हम लोग, ठीक है। तो चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं कि आखिर कौन सी उत्तरवर्ती नदी है। तो उत्तरवर्ती नदी में सोन नदी, उत्तरी कोयल नदी, पुनपुन नदी, फल्गु नदी और चानन नदी। देखिए इसके लिए ट्रिक तो है, मगर ट्रिक से बेहतर है आपको इसको क्योंकि याद रखना पड़ेगा मैप, ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए यदि आपको इसकी ट्रिक चाहिए तो मैं बताऊंगा अगले वीडियो में। यहाँ पे अगला हम लोग कर लेते हैं पूर्ववर्ती नदी या दक्षिणवर्ती नदी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दामोदर, स्वर्णरेखा, बराकर, दक्षिण कोयल, शंख और मयूराक्षी नदी जो है ये दक्षिणवर्ती फेमस नदियां हैं। हम लोग आगे देख लेते हैं कि कुछ रिवर के नाम। यहाँ पे उत्तरवर्ती नदी जैसे सोन नदी, तो ये है सोन नदी, आप देख पा रहे हैं ये सोन नदी, ठीक है। सोन नदी कहाँ से निकलती है पता है आपको? ये सोन नदी अमरकंटक से निकलती है, मध्य प्रदेश, ठीक है। ये जैसे भारत का मैप है तो ये मध्य प्रदेश से जो है सोन नदी इस तरह से निकलेगी। और गंगा नदी जो है, यदि आप भारत का मैप बनाएंगे, ठीक है, मतलब खराब मैप बन जाएगा तो थोड़ा सा ये करिएगा, यहाँ पे मैं सिर्फ ये करने के लिए बना रहा हूँ। तो यहाँ पे गंगा नदी हिमालय से ऐसे करके बहेगी, ये सोन नदी जाकर इसमें मैच कर जाती है, ठीक है। सोन नदी इस गंगा नदी में आगे मिलेगी। तो यहाँ पे सोन नदी मिलने के पहले ही झारखंड से पहले बहेगी, उसके बाद मिलेगी, अभी नहीं मिलेगी, ठीक है। तो पहले झारखंड से साइड से होते हुए निकलेगी, आगे हम बात करेंगे कौन से जिले से निकलेंगे, मैं आप दिखाऊंगा। उसके बाद इस तरह से वो बहती हुई, इस तरह से आप देख पा रहे हैं सोन नदी बह रही है इस तरह से, और वो जो है कहाँ पे मिल जाएगी, तो वो मिल जाएगी, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे गंगा नदी में आगे जाके यहाँ पे मिलेगी। यहाँ पे गंगा नदी है इस तरह से, और ये गंगा नदी कुछ इस तरह से बहती है। चलिए, तो सोन नदी हो गया। उसके बाद है उत्तरी कोयल नदी। उत्तरी कोयल नदी आप देख पा रहे हैं, this is north कोयल नदी। ये नॉर्थ कोयल नदी यहाँ से निकलती है, ये लोहरदगा से हम निकलती है, इस तरह से आप देखेंगे। आगे हम लोग बात करेंगे इसकी, तो यहाँ से निकलती हुई इस तरह से बहेगी और ये जो है जाकर सोन नदी में मिल जाएगी। नॉर्थ कोयल नदी जो है उसका मुहाना कौन सा है, तो सोन नदी में मिलती है। आगे डिटेल में भी हम बात करेंगे, मगर यहीं से मैप समझते जाइए। नॉर्थ कोयल कहाँ मिल रही है, सोन नदी में जाके मिल रही है। तो नॉर्थ कोयल का मुहाना क्या हो गया, सोन नदी। और सोन नदी का सहायक नदी यदि पूछे आपसे तो क्या हो जाएगा, नॉर्थ कोयल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है पुनपुन रिवर। तो पुनपुन रिवर आप देख रहे हैं इस तरह से निकलती है। फल्गु रिवर इस तरह से, और फल्गु रिवर जो है आगे जाकर गंगा में मिलेगी। ये गया में बहुत फेमस है फल्गु रिवर, जहाँ पे पिंडदान वगैरह होता है, ठीक है। उसके बाद है चानन रिवर। तो चानन रिवर आप देखेंगे तो चानन आपको मिलेगा, आप बिहार में चले जाइए बांका जिला में, तो आपको ये बहुत ज़्यादा जो है आप देखने को मिलेगा चानन रिवर, ठीक है। और झारखंड के बॉर्डर में भी आपको देखने को मिलेगा। तो आगे हम लोग बात बात कर लेते हैं, आ, चलते हैं पूर्ववर्ती नदी की ओर। पूर्ववर्ती नदी में दामोदर, स्वर्णरेखा, बराकर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो दामोदर नदी जो है कुछ यहाँ पे देखिए, स्वर्णरेखा पहले दिखाता हूँ। स्वर्णरेखा नदी इस तरह से रांची प्लेट्यू से निकलेगी और इस तरह से बहेगी और वो इस तरह से स्वर्णरेखा नदी आप देख पा रहे हैं, और डायरेक्टली जो है बे ऑफ बंगाल में जाकर बंगाल की खाड़ी में गिर जाएगी। ये हो गई स्वर्णरेखा की बात। उसके बाद हम लोग देखते हैं दामोदर नदी। दामोदर नदी कुछ इस तरह से निकलती है देखिए, और निकलते हुए कुछ इस तरह से जाकर आगे मिल जाएगी गंगा नदी में, ठीक है। आगे हम लोग बात कर लेंगे यहाँ पे दक्षिणी कोयल नदी की। तो साउथ कोयल नदी आप देख पा रहे हैं, यह है साउथ कोयल नदी, कुछ इस तरह से निकलती है रांची प्लेट्यू से और इस तरह से बहती है, ठीक है। तो ये है पूर्ववर्ती नदी, दक्षिणवर्ती नदी, ये दक्षिण की ओर बहेगी, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे आगे जाकर इस तरह से मिलती है। आगे हम लोग बात कर लेते हैं डिटेल में। चलिए झारखंड की पूर्ववर्ती नदी और दक्षिणवर्ती नदी को हम लोग डिटेल में पढ़ें तो सबसे पहले दामोदर नदी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दामोदर नदी झारखंड की सबसे लंबी नदी है। झारखंड में यह दो सौ नब्बे किलोमीटर बहती है और पूरे इंडिया की हम बात करें तो पाँच सौ बिरानवे किलोमीटर बहती है, ठीक है। और इसका ये वाला जो है पूछा जाता है अपवाह क्षेत्र कितना है, ये स्क्वायर किलोमीटर याद रखिएगा। सहायक नदियां हैं बराकर, बोकारो, कोनार, जमुनिया, कतरी। उपनाम है बंगाल का शोक, हालांकि अब बंगाल का शोक इसे नहीं कहा जाता, मगर याद रखिएगा बंगाल का शोक मतलब सौरव ऑफ बंगाल क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये नदी कभी भी बंगाल में बाढ़ ले आती थी, ठीक है, मगर अभी डैम वगैरह बन गया इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दामोदर वैली कॉर्पोरेशन डी वी सी इसी पे बना हुआ है, डी वी सी, ठीक है, डी वी सी याद रखिएगा, इसी पे बना हुआ है, जिसके कारण आप थोड़ी सी दिक्कत कम हो गई है। उसके बाद इसका नदी का दूसरा नाम है देव नदी, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और एक सवाल पूछा जाता है, झारखंड की सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? तो वो है दामोदर नदी। उसके बाद डैम बनाई गई है दामोदर, दामोदर में कौन सी डैम? तो पंचेत डैम, जो कि धनबाद में पड़ेगा, ठीक है, धनबाद जिला में। आगे हम लोग बात कर लेते हैं जो भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, दामोदर को जैविक रेगिस्तान भी कहा जाता है, बायोलॉजिकल डेजर्ट कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें कई पॉल्यूशन है, बहुत ज्यादा पॉल्यूशन है। हमने कहा ना कि झारखंड की सबसे प्रदूषित नदी है, तो इसलिए इसे जैविक रेगिस्तान का भी दर्जा दिया गया है। चलेंगे यहाँ पे दामोदर नदी हमने दिखा दिया है ऑलरेडी, this is Damodar नदी, ठीक है। तो यहाँ पे उद्गम स्थल हमने लिखा था, उद्गम स्थल क्या था इसका? टोरी। देखिए ये एग्जाम में पूछा जाता है कई बार, टोरी ऑप्शन में नहीं रहेगा, छोटा नागपुर रहेगा, तो छोटा नागपुर को टिक करिएगा। यदि ये भी नहीं मिला तो चूल्हा पानी याद रखिएगा, चूल्हा पानी। एक्चुअली में आप यदि मैप देखेंगे, क्योंकि अभी जितने भी अपलोडेड है मैप वो दो हज़ार एक के सेंसस के अनुसार मैप जो है अपलोडेड है, और दो हज़ार एक में आप देखेंगे कि दो हज़ार एक में कई सारे जिले बनाए गए थे, जिसके कारण आपको हो सकता है जिला कुछ दूसरा मिले, ठीक है। जैसे लोहरदगा, एक्चुअली इसका लोहरदगा में आपको देखने को मिलेगा, ये जो दामोदर नदी है, ठीक है। तो इसकी ओरिजिन आप गूगल में मैप में सर्च करिए तो आपको मिलेगा लोहरदगा, और लोहरदगा और लातेहार एक ही जिला हुआ करता था दो हज़ार एक के पहले, ठीक है, इसलिए ऐसी प्रॉब्लम आई है। तो लोहरदगा जो है नहीं मिलेगा, लोहरदगा बाद में बना है, ठीक। तो इसलिए आप इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। हो सकता है टोरी ऑप्शन में रहे तो टोरी टिक करिए, यदि छोटा नागपुर पठार है तो उसको टिक करिए, या चूल्हा पानी है तो उसको एक साथ तीनों नहीं देगा, ठीक। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे यहाँ पे कई सारी इंपॉर्टेंट चीजें जो कि हमने देख ली दामोदर के बारे में। अब देखिए स्वर्णरेखा नदी के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। स्वर्णरेखा नदी, ठीक है, तो स्वर्णरेखा नदी जो है इसका उद्गम स्थल है नगड़ी रांची, ठीक है, नगड़ी में। अब हम मैप पे डिस्कस कर लेंगे आगे कि कैसे निकलती है। मुहाना है इसका बंगाल की खाड़ी। अब इसका भी मुहाना, इसके पहले वाला मुहाना हमने नहीं बताया था शायद, ये हुगली में जो है मिलती है दामोदर नदी। दामोदर नदी हुगली में मिलती है। अब हुगली का कंसेप्ट आगे हम लोग समझेंगे इसी वीडियो में कि आखिर हुगली नदी और गंगा नदी में क्या डिफरेंस है, ठीक है, तब चीजों को आगे हम क्लियर कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे जो है हमने कहा स्वर्णरेखा नदी। अब स्वर्णरेखा नदी जो है ये नगरी रांची से निकलती है, ये तो हमने देख लिया। मुहाना इसकी बंगाल की खाड़ी है। झारखंड की एकमात्र ये रिवर है जो डायरेक्टली बे ऑफ बंगाल में, बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है, ठीक है। बाकी कोई भी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरेगी, या तो किसी वो नदी में मिल जाएगी, छोटी नदी में, या गंगा में जाके मिल जाएगी। तो इस तरह से ये चीज है, याद रखिएगा। इसकी कुल लंबाई है चार सौ सत्तर किलोमीटर, मगर ये पूरे इंडिया की हम बात कर रहे हैं, ये झारखंड में हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं। इस नदी की रेत में सोना का अंश पाया जाता है, तो एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए सोन नदी में भी आपको सोना जो है मिलता है और झारखंड की एक इंपॉर्टेंट नदी है स्वर्ण रेखा, जिसमें सोना का अंश पाया जाता है, ठीक है। बंगाल की खाड़ी में हमने देखा कि यह स्वतंत्र रूप से गिरती है। रांची में हुडरू फॉल्स जो है वह स्वर्ण रेखा नदी में ही है, ठीक है, याद रखिएगा। रेडियो धर्म जो है अपशिष्ट भी इसमें मिलते हैं, मतलब पॉल्यूटेंट इसमें मिलते हैं। उसके बाद जिसको हम लोग कहते हैं रेडियो एक्टिव वेस्टेज, ठीक है, अपशिष्ट का मतलब होता है वेस्टेज। सहायक नदियां कौन सी है? काकरो, कांची और खरकई नदी, ठीक है। अब हम लोग आगे बात करें तो अपवाह क्षेत्र तो रांची और सिंहभूम जिला ये इसमें आता है। अब स्वर्णरेखा नदी की हम बात किए हैं तो यहाँ पे नगरी यहाँ से निकलती है स्वर्णरेखा नदी, आप देख पा रहे हैं इस तरह से, ठीक है। ये नगरी एरिया है, रांची प्लेट्यू, रांची का पठार में स्थित है और ये इस तरह से निकलेगी और इस तरह से स्वर्णरेखा नदी डायरेक्टली बे ऑफ बंगाल में मिल जाएगी। चलिए आगे हम लोग कर लेते हैं। नदी का नाम है बराकर। बराकर रिवर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है। बराकर रिवर में ही मैथन डैम है जो कि धनबाद में पड़ता है, धनबाद जिला में, और धनबाद के निरसा के आसपास ये पड़ेगा, निरसा में, ठीक है, तो निरसा याद रखिएगा। और यहीं पे एक मंदिर मंदिर है जिसका नाम है कल्याणेश्वरी मंदिर, ठीक है, तो बहुत ही अच्छी मंदिर है, मैंने पूजा भी किया है। चलिए, तो यहाँ पे कई लोग पिकनिक मनाने भी जाते हैं। अब बराकर नदी की हम बात करें तो इसका जो मुहाना है वो है दामोदर, मतलब दामोदर में जाकर ये मिल जाता है। बराकर नदी जो है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बराकर नदी जो कि निकलती है छोटा नागपुर का प्लेट्यू से और ये जाकर मिलती है, बिल्कुल जाकर ये बराकर नदी में ये जाकर देखते हैं मिल जाती है, ठीक है, तो याद रखिएगा, सॉरी दामोदर नदी में मिल जाती है। अब यहाँ पे अपवाह क्षेत्र है हजारीबाग, गिरिडीह और धनबाद, दो सौ पच्चीस किलोमीटर की लंबाई है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं दक्षिणी कोयल, साउथ कोयल। साउथ कोयल आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये भी नगरी रांची से ही निकलेगी इस तरह से, ठीक है, और ये है आप देख पा रहे हैं साउथ कोयल, और ये शंख नदी में जाकर मिलती है। इसका मतलब है दक्षिण कोयल का मुहाना, सॉरी दक्षिण कोयल एक बड़ी रिवर है, ठीक है, तो दक्षिण कोयल एक बड़ी रिवर है, याद रखिएगा। तो दक्षिण कोयल इस तरह से निकलती है और वो वेद व्यास जगह पे, वेद व्यास उड़ीसा में एक जगह है जहां पे शंख नदी के साथ वो मिलती है। तो एग्जाम में पूछा गया है कई बार, शंख नदी दक्षिण कोयल के साथ कौन से जगह पे मिलती है, तो वेद व्यास जो कि उड़ीसा में है, याद रखिएगा। शंख नदी जो कि उड़ीसा नदी की एक बहुत ही प्रमुख नदी है, ठीक है। आगे हम लोग शंख नदी की बात करें कहाँ पे से ये निकलती है, अब यहाँ पे देख पा रहे हैं गुमला से निकल रही है, ठीक है। चलिए सहायक नदी की हम बात करें तो जो दक्षिण कोयल की सहायक नदी है वो कारो नदी है। कुछ इस तरह से कारो नदी आपको देखने को मिलेगी, इसमें दक्षिण कोयल में मिलती है। यहाँ पे मैप में मैंने दिखाया, देखिए कारो नदी। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं मयूराक्षी रिवर। मयूराक्षी रिवर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये त्रिकुट पर्वत जो कि आपको देवघर में मिलेगा, यहाँ पे एक तपोवन बोल के जगह है, ठीक है। ये रामायण की कहानी से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पे रावण ने तप किया था, ठीक है, और तप करने के बाद यहाँ पे देवता लोग डर गए कि ये भगवान शंकर को पसंद कर लेंगे, जिसके कारण हनुमान जी को भेजा गया, देवताओं ने भेजा कि कृपया करके इनका जो है तप है भंग करिए, जिसके कारण हनुमान जी यहाँ पे आते हैं और उनकी तपस्या भंग करने के लिए बिल्कुल एक प्रहार करते हैं पैर से जमीन पर, पूरी धरती कांप जाती है और इन रावण का तप भंग हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको सीता जी भी, आपको सीता जी की से भी जुड़ी कहानी है। सीता जी फिर हनुमान जी से पूछती है, मतलब कि कंफर्म करती है कि कुछ बताओ कि तुम कैसे यहाँ पे जो है तुमने रावण का तप भंग किया था ही या नहीं किया था, कुछ प्रूफ दो। तो वहाँ पे जो पहाड़ है, पहाड़ के भीतर में आपको फाड़ कर जो है वो हनुमान जी दिखाते हैं कि देखिए यहाँ पे मेरा मंदिर है। तो वहाँ पे मंदिर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, हनुमान जी का मंदिर इस तपोवन में देखने को मिलता है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं, मयूराक्षी नदी को मोर नदी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और भुरभुरी नदी जो है जो कि दुमका में पड़ेगा। दुमका आप भागलपुर से दुमका की ओर जब आएंगे, ठीक है, हसडीहा से अब जब आगे आएंगे, ठीक है, जामा से आगे, तो यहाँ पे आपको बीच में एक नदी मिलेगी दुमका भागलपुर रोड में, जिसका नाम है भुरभुरी नदी। इस तरह से बिल्कुल इस तरह से क्रॉस करती हुई हाई ऐसे आप आइएगा, ठीक है, तो आपको भुरभुरी नदी मिलेगी। तो भुरभुरी नदी जैसा कि मैंने यहाँ पे मैप पे नहीं दिखाया है, मगर भुरभुरी नदी एक छोटी सी नदी है, छोटी मोटी नदी है, ठीक है। और भुरभुरी नदी जो है वो किससे मिल जाती है, तो ये मयूराक्षी नदी से मिलती है और उसी जगह पे इसे हम मोर कहते हैं, मोर नदी के नाम से उसके बाद मयूराक्षी नदी को जो है जाना जाता है। और एक चीज बहुत कम लोग जानते हैं, मयूराक्षी नदी को मोतीहारी के नाम से भी जाना जाता है, मगर ये ऊपरी प्रवाह के क्षेत्र में, ठीक है, तो याद रखिएगा ये भी चीज। सैक नदी मैंने दिखाया हुआ है, ठीक है, दुमका, देवघर, साहिबगंज और गोड्डा में बहती है। विशेषता क्या है, झारखंड की एकमात्र नौगम्य नदी है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है। मतलब यही एक रिवर है जहाँ पे बोट जो है होता है, बोटिंग होती है। बाकी नदियों में काफी ज्यादा पत्थर वगैरह मिलते हैं, इसलिए बोटिंग अलग नदी में नहीं होती। और एक चीज, मयूराक्षी नदी में ही आपका कौन सा डैम मिलेगा, मसानजोर डैम मिलेगा, जो कि आपको दुमका जिले में पड़ता है। और इस मसानजोर डैम को क्या कहा जाता है, कनाडा डैम भी कहा जाता है, क्योंकि कनाडा सरकार की मदद से इस डैम का निर्माण किया गया था। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं ब्राह्मणी नदी। ब्राह्मणी नदी जो है, कई लोग जो है सोचते हैं कि आएगा ही नहीं, ब्राह्मणी नदी कई बार आया है, ठीक है। ब्राह्मणी नदी मेरे गांव में ही स्थित है और दुधवा पहाड़ी दुमका जिले में स्थित है, ठीक है, तो मेरे गांव से नजदीक पड़ता है और इस दुधवा पहाड़ी में ये स्थित है, गांव का इलाका है, ठीक है, इसलिए आपको मैप में इसकी रिवर की बहुत पोजीशनिंग नहीं मिलेगी, मगर एक इंपॉर्टेंट रिवर है, ठीक है। और यहाँ पे दुधवा पहाड़ी, जैसा कि मैंने कहा कि गांदो बोलकर जगह है जो दुमका के जिले के हैं, यदि कोई सब्सक्राइबर यहाँ पे देख रहे हैं तो दुमका में आपको गांदो एक मिलेगा और उसी के आसपास ये रिवर जो है, मैंने देखा भी ये रिवर, तो बहुत इंपॉर्टेंट बड़ी रिवर है, ठीक है। और इसका मुहाना गंगा में, ये गंगा में जाकर मिल जाती है, ठीक है, याद रखिएगा।
अब उसके बाद हम देखिए गंगा कैसे बहती है, बता दूं यहाँ पे गंगा इस तरह से बहेगी, ठीक है, और ये साहिबगंज से होती हुई इस तरह से आती है, ठीक है। और जैसा कि मैंने कहा था यहाँ पे कि आखिर ये जो हुगली है ये क्या है, तो हुगली क्या होता है, गंगा जो है ना फरक्का में जाकर इस तरह से फरक्का में जाकर दो भाग में बढ़ जाती है। एक कलकत्ता में जो कि हुगली के नाम से जाना जाता है, दूसरा है जो कि भगीरथी के नाम से जाना जाता है। भगीरथी तो मेन रिवर हो गई, गंगा नदी के नाम से जाना जाता है, जो कि बांग्लादेश घुसकर पद्मा के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। अब यहाँ पे ब्राह्मणी नदी की बात आई है तो इसका उद्गम स्थल कई बार पूछा गया, याद रखिएगा इसको। और इसका सहायक नदियां गुमरो नदी और एरो नदी। देखिए गुमरो नदी आपको काठीकुंड में मिलेगा, काठीकुंड ब्लॉक है कहाँ पे, तो दुमका जिले में। तो काठीकुंड से दो तीन किलोमीटर आगे बढ़िएगा पाकू रोड में तो आपको गुमरा नदी मिलेगा। गुमरा नदी के नाम से भी इसे जाना जाता है, गुमरो के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। अब ये जो है नलहटी रेलवे स्टेशन के पास गंगा में ये मिलती है। नलहटी रेलवे स्टेशन जो है वो आपको मिलेगा वेस्ट बंगाल में। चलिए, नदी का नाम है शंख, बहुत इंपॉर्टेंट नदी है। उद्गम स्थल है चैनपुर गुमला में, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं गुमला में ये निकलती है। और दक्षिणी कोयल इसकी मुहाना है, दक्षिण कोयल में ये मिल जाती है, देखिए यहाँ पे। और कौन से जगह पे मिलती है, तो बेदव्यास नामक जगह पे मिलती है। दो सौ चालीस किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है, याद रखिएगा। और सिमडेगा को तीस अप्रैल दो हज़ार एक को तत्कालीन गुमला जिला से बनाया गया था, इसको थोड़ा याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे मैंने इसको इसलिए बताया है क्योंकि कई बार रिवर में आपको क्या होता है कि अलग जिले देखने को मिलते हैं, कि आपका कई बार आप देखेंगे मनीष रंजन में पढ़ेंगे पलामू से निकलती है कोई नदी, आप देखेंगे कि एक्चुअल में पलामू है ही नहीं, क्योंकि पलामू जिले एक पुराना जिला है, उससे कई सारे सारे जिले आपको देखने को मिलेंगे, लाते हैं बहुत सारा जिला जो है उससे काट कर बनाया गया, ठीक है, इसलिए। और यह बनाया गया दो हज़ार एक में, कई सारे नए जिले, छह जिले बनाए गए थे आपको बताया अठारह जिलों के बाद। तो दो हज़ार एक में सारे जिले नहीं बनाए, तो दो हज़ार एक में कुछ जिले बनाए गए, तो वो भी, और अंतिम जिला रामगढ़ बनाया गया आपको पता है। तो यहाँ पे दो हज़ार एक में जिले बनाए गए, जिसके कारण आपको ये देखने को मिलता है। और सेंसस हमारा जो है जनगणना कब हुआ था, दो हज़ार एक में हुआ था, ठीक है, तो इसलिए आपको ये थोड़ा सा एरर देखने को मिलता है। तो यहाँ पे याद रखिएगा सिमडेगा को आपको ऑप्शन में एग्जाम हो सकता है बुक वगैरह में आपको सिमडेगा ऑप्शन में मिलता है कि सिमडेगा से शंख नदी निकलती, नहीं जी, ये गुमला नदी से निकलेगी, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात कर रहे थे दक्षिण कोयल जो है उड़ीसा में प्रवेश करती है और राजा डेरा गुमला के पास दो सौ फीट ऊंचा जलप्रपात बनाती है। सदनी घाट जो जलप्रपात है जो कि गुमला जिले में है, एग्जाम में कई बार पूछा गया सदनी घाट जलप्रपात के बारे में, और ये दक्षिणी कोयल के कारण ही बन, बनती है, याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे नदी का नाम है अजय नदी। अजय नदी के बारे में हमने बताया था, ठीक है, ट्रिक बताया था। अजय नदी जो है वो कहाँ पे मिलेगी आपको, राजमहल की पहाड़ी में मिलेगी, ठीक है। मोती झरना, मोती झरना आपको पता है मोती झरना इसी में है। मोती झरना जो आपका जलप्रपात है वो अजय नदी में ही स्थित है, ठीक है। चलिए उद्गम है इसका मुंगेर। आपको अजय नदी जो है मुंगेर में आपको मिलेगा, मुंगेर बिहार में है, वहां से ये निकलती है अजय नदी, ठीक है। इस तरह से आपको इधर बिहार मिलेगा और इधर से निकलते हुए आपको जो है बिहार से आती है अजय नदी और मिल जाती है कहाँ पे, ये मुहाना इसका है भगीरथी, मतलब बंगाल में ये मिल जाती है कटुआ के पास, पश्चिम बंगाल में, ठीक है। इसकी कुल लंबाई दो सौ अट्ठासी किलोमीटर, अपवाह क्षेत्र है दुमका, देवघर, जामताड़ा। सहायक नदी है पथरो और जयंती, ठीक है, पथरो और जयंती ये सहायक नदी है। वाटरफॉल से मोती झरना, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे कुछ दिखा देता हूँ, जैसे कि मैंने दिखाया था, ये गंगा कुछ इस तरह से निकलती है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं गंगा रिवर, और ये जो है इस जगह में जो कि फरक्का नाम से प्रचलित है, और ये फरक्का में जाकर जो है ये पद्मा रिवर आपका कहाँ पे बोलते हैं पद्मा, तो ये बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये गंगा नदी को, ठीक है। और ये पद्मा रिवर जहाँ पे मिलती है, मैंने वो जगह भी देखा है, लाल गोला बोलकर जगह है मुर्शिदाबाद में, वो जगह है जहाँ पे पद्मा आप देख सकते हैं। चलिए यहाँ पे हुगली रिवर आप देख पा रहे हैं, ये हुगली रिवर जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हुगली रिवर। तो गंगा नदी दो भाग में बंटती है, एक को हम लोग भगीरथी बोलते हैं जो कि बांग्लादेश में आगे जाकर पद्मा के नाम से जानी जाती है, दूसरी है हुगली, ठीक है। चलिए यहाँ पे नदी का नाम है गुमानी नदी, बहुत ही इंपॉर्टेंट नदी है, छोटी मोटी आपको लगती है मगर पूछा गया है। राजमहल की पहाड़ी से निकलती है और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मिट्टी छूटा हुआ है। इसका मुहाना है गंगा नदी, गंगा नदी में आपको ये मिल जाएगी, गुमानी नदी इस तरह से निकलती है और ये जाकर गंगा नदी में इस तरह से <coughs> मिल जाती है। चलिए आगे हम लोग बासलोई नदी देख लेते हैं। बासलोई नदी भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और ये बासलोई नदी साहिबगंज जिले से निकलती है और ये पास पहाड़ी बोलकर जगह है और यहाँ पे भगीरथी गंगा में मिलती है। ये भी सवाल कई बार पूछा गया है। महेशपुर पाकुड़ डिस्ट्रिक्ट में झारखंड को ये छोड़ देती है और मुराराई रेलवे स्टेशन जो है, जो कि बंगाल और झारखंड का बॉर्डर है, गंगा में ही जाकर मिल जाती है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं सोन नदी, उत्तरवर्ती नदी को हम लोग पढ़ेंगे और यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछे जाते हैं। सोन नदी आप देख पा रहे हैं, यह है सोन नदी। ये सोन नदी जो है, ये यदि इंडिया का मैप है तो ये मध्य प्रदेश से आपको देखेंगे एम पी से ये निकलती है अमरकंटक की पहाड़ी से। तो सबसे पहले तो मैकाल पर्वत की अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है मध्य प्रदेश से, गंगा नदी में मिलती है, ठीक है। गंगा नदी, ये सोन नदी आगे जाकर इस तरह से गंगा आ रही है इधर से, ठीक है, और गंगा जो है यहाँ पे मिल जाएगा। मतलब कि देखिए ये इंडिया का मैप हमने दिखाया था, तो इंडिया का मैप यदि आप बनाओगे इस तरह से, इस तरह से, तो ये गंगा नदी कुछ इस तरह से आती है और सोन नदी ये जाकर आके ये गंगा में मिल जाती है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं सहायक नदियाँ कौन सा है। देखिए सोन नदी आप लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे तो यहाँ पे उत्तरी कोयल नदी आप देख पा रहे हैं इस तरह से, ये उत्तरी कोयल जो है ये सोन में मिल जा रही है, इस जगह पे मिल रही है ना, तो ये उत्तरी कोयल नदी जो है सोन नदी की सहायक नदी है, ठीक है। अपवाह क्षेत्र पलामू और गढ़वा है, ठीक, ये पलामू और गढ़वा के रीजन है, याद रखिएगा। उसके बाद उपनाम है सोनभद्र और हिरण्यवह, तो ये दोनों ही नाम से प्रचलित है, एग्जाम में ये कई बार पूछा गया है। चलिए उत्तरी कोयल देखेंगे, नॉर्थ कोयल। उत्तरी कोयल नदी आप देख पा रहे हैं यहाँ से निकलती है और उद्गम स्थल है रांची का पठार का मध्य भाग, यह है रांची का पठार, इसके मध्य भाग से निकलती है। सोन नदी में मिलती है, इसलिए इसका मुहाना हो गया सोन नदी, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। और कुल लंबाई है दो सौ साठ किलोमीटर। सहायक नदियां हैं औरंगा, अमानत। देखिए उत्तरी कोयल नदी जो है <coughs> ये औरंगा और अमानत जो है पलामू का किला, आपको पता है पलामू का किला, ठीक है, ये पलामू का किला एक इंपॉर्टेंट किला है झारखंड में, झारखंड में। और पलामू का किला में आपको पता है कि उसी के पीछे एक रिवर बहती है जिसका नाम है औरंगा, ठीक है, तो याद रखिएगा, ठीक है। और ये दक्षिणी उत्तरी कोयल नदी की सहायक नदी है औरंगा और अमानत, ठीक है। चलिए बूढ़ा नदी और उत्तरी कोयल नदी मिलकर बूढ़ा घाट जलप्रपात का निर्माण करती है, ये भी थोड़ा सा याद रखिएगा। मतलब कि उत्तरी कोयल नदी की एक जो सहायक नदी यहाँ पे बूढ़ा नदी और उत्तरी कोयल नदी मिल जाएगी और बूढ़ा घाट जलप्रपात का निर्माण करेगी। बूढ़ा घाट जो जलप्रपात है वो झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, जो कि लातेहार जिला में चार सौ उनहत्तर फीट, कई जगह यहाँ पे चार सौ पचास फीट भी आपको देखने को मिलता है। तो जो भी ऑप्शन मिलेगा ठीक करिएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ेंगे पुनपुन रिवर की ओर। पुनपुन रिवर यहाँ से आप देख पा रहे हैं पलामू से निकलेगी, ठीक है, और इस तरह से बहेगी और बिहार में चली जाएगी। ये गंगा नदी में ये इस तरह से मिल जाती है बिहार में जाकर, ठीक है। चलिए दो सौ किलोमीटर कुल लंबाई, सहायक नदियाँ धारदार, मोरहर, चतरा, औरंगाबाद, गया, पटना। उसके बाद हम लोग बात करें तो उपनाम जो है गया पटना को भूल जाइए, ये तो बिहार वाला एरिया है, और ये भी औरंगाबाद बिहार वाला एरिया, तो चतरा याद रखिएगा आप वहाँ क्षेत्र, ठीक है। उसके बाद उपनाम जो है वो किकट और बमागधी है, ये भी कई बार पूछा गया, याद रखिएगा। अगला है फल्गु रिवर। फल्गु रिवर एक ऐसी रिवर है जिसमें जो है पिंडदान होता है, गया में आपको पता है पिंडदान होता है, इसी फल्गु रिवर में होता है। इसका उद्गम स्थल जो है वो झारखंड ही है, छोटा नागपुर के पठार का उत्तरी भाग से ये निकलती है, ठीक है, नॉर्थ वाला रीजन में, ये नॉर्थ का रीजन है छोटा नागपुर पठार, ठीक है। छोटा नागपुर पठार की हम बात करें तो पूरा इस तरह से आपको देखने को मिलेगा छोटा नागपुर का पठार। ये झारखंड जो है पूरे छोटा नागपुर के पठार में ही स्थित है, ठीक है। इसका जो मुहाना है वो पुनपुन रिवर है, ठीक है। तो आपको फल्गु रिवर जो है वो जो है पुनपुन रिवर में जाकर इस तरह से मिल जाती है, ठीक है। और इसके सहायक नदियां हैं निरंजना, ठीक है, जिसको लीलाजन कहते हैं, और मोहना नदी। उपनाम इसका है अंतःसलीला और लीलाजन, याद रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं विशेषता, तो हमने देख लिया कि पिंडदान जो है जाते हैं और झारखंड में इसका उद्गम है। चलिए, मतलब झारखंड में सिर्फ उद्गम है, बहुत ज़्यादा इसका यूज झारखंड में होता नहीं है इसके पानी का। हमने देखा सिर्फ चतरा जिला जो है यहाँ पे सिर्फ इसके अंदर आता है, है ना, हमने देखा। तो चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर इसमें है क्या।
सकरी नदी, देखिए सकरी नदी की हम लोग बात करें तो सकरी नदी जो है वो कौन सा है, तो सकरी नदी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सकरी रिवर है, this is Sakri river ये, ठीक है। तो सकरी रिवर जो है वो हजारीबाग से गुजरती है और इसका उत्तरी छोटा नागपुर का पठार गंगा का जो ताल क्षेत्र है वहां से इसका उद्गम स्थान है। और मुहाना इसका है गंगा, और सहायक नदियां हैं क्यूल और मिरहर, और उपनाम है सुमागधी, ठीक है, याद रखिएगा। और ये मार्ग बदलने हेतु कुख्यात है, बहुत ही तेजी से बहती है और आराम से वो मार्ग जो है बदल लेती है। रामायण में इस नदी को सुमागधी के नाम से पुकारा गया है। उस काल में यह नदी राजगीर के निकट से प्रवाहित होती थी। यह नदी अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है। आगे हम लोग बात करेंगे चानन, जिसको पंचाने या पंचानन भी कहते हैं, पंचाने या पंचानन, ठीक है। चलिए ये आपको बांका जिले में आप देख सकते हैं जाकर। अब देखिए चानन रिवर जो है वो छोटा नागपुर पठार में स्थित है, यहाँ से निकलती है, और मुहाना इसका है सकरी रिवर, और उपनाम है पंचाने और पंचानन। पांच जलधाराओं के कारण, जिसमें है एक तो चानन रिवर हो गया, दूसरा है पैमार, तिलैया, धरांजे, महाने, ये पांच रिवर मिलकर जो है इसलिए इसका नाम पड़ा है पंचानन। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।